महर्षयः सप्त पूर्वे चत्वारो मनवस्तथा मद्भावा मनसा जाता येषां लोक इमा प्रजा। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के दसवें अध्याय का छठा श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, महर्षयः सप्त पूर्वे, अर्थात सात महर्षि पूर्व में, चत्वारो मनवस्तथा, अर्थात चारों तथा मनु मद्भावा मनसा जाता, अर्थात मुझसे हुए मन उसका जन्मा, येषाम लोक इमा प्रजा, अर्थात जो यह लोक में सारी प्रजा है। तो श्री कृष्ण यहाँ पर अर्जुन से कहते हैं कि जो सात महर्षि हैं, जो चार सनक आदि हैं और जो सभी मनु हैं, वह सब मुझसे जन्मे हैं और इसके पश्चात जो इस जगत में सारी प्रजा है उसका मन तब जन्मा। तो यहाँ पर श्री कृष्ण सात महर्षियों के बारे में बोल रहे हैं, वे सनक आदि के बारे में बोल रहे हैं और वे मनुओं के बारे में बोल रहे हैं। अब प्राय होता क्या है कि लोग ये सोचते हैं कि जो महर्षि थे, जो मनु थे या जो सनक आदि थे, ये सभी वास्तव में पुरुष रहे हैं जो कि सबसे पहले आए, ब्रह्मा के द्वारा उत्पन्न हुए और उसके पश्चात ये प्रजापति बने और इनके द्वारा फिर प्रजा आगे बढ़ी। तो इस प्रकार से कल्पना की जाती है कि आप यदि समय में पीछे जाएं, पीछे जाएं, पीछे जाएं तो तब ये ऐसे जो ये लोग थे ये वास्तव में रहे होंगे। किंतु इस प्रकार से सोचना एक उचित सोच नहीं है, क्योंकि यदि आप ग्रंथों को पढ़ें और वहाँ पर देखें तो महर्षियों का उल्लेख अलग-अलग कालों में हमें देखने को मिलता है। सनक आदि तो ऐसे हैं जो कि सदा बच्चे ही रहते हैं, वो तो बड़े होते ही नहीं। और मनु जो हैं, मनु ऐसा बोला जाता है कि जब भी एक मनवंतर आरंभ होता है तो उसमें मनु आते हैं और मनु फिर कुछ परिभाषित करते हैं। तो ये जो यहाँ पे विचार है मनुओं का या सनक आदि का या महर्षियों का, ये एक ऐसा विचार है जिसमें हमें समझना चाहिए कि ये वास्तव में ऐसे व्यक्ति नहीं है, ये भी प्रतीक ही हैं, ये भी हमारे लिए प्रतीक हैं, ये कोई भौतिक व्यक्ति नहीं है।
और ये क्योंकि प्रजापति कहा कहा कहलाए जाते हैं तो इसी कारण से ये प्रजा के विभिन्न पहलुओं को दर्शाने वाले प्रतीक हैं। तो जो भी आप ज्ञान देखते हैं जो कि हमारी संस्कृति में लाया गया है तो उसको यदि आप देखें तो उनको पीछे पीछे यदि देखा जाए तो उनका जो मूल होता है वह इन्हीं में से किसी न किसी को प्रदान किया जाता है। तो जैसे बृहस्पति हो गए या विश्वामित्र हो गए या या अगस्त्य हो गए, तो इस प्रकार से जो भी हमारे वेदों में जो भी है, जो भी ज्ञान दिया गया उनको इन्हीं को दिया जाता है कि इन्होंने जो है वो वो लेके आए, या जो आगे जो हमारे लिखे गए हैं जो ग्रंथ उनमें भी ऐसा ही कहा जाता है कि ये इनको ही जो है इसका श्रेय दिया जाता है। तो इससे हमें यह स्पष्ट पता चलता है कि जो ज्ञान की परंपरा है हमारी संस्कृति में जो चलती आ रही है उसमें इनका एक योगदान है। ये ज्ञान की परंपरा के प्रतीक हैं कि किस प्रकार से जब सभ्यता आगे बढ़ती है और किस प्रकार से जब ज्ञान बढ़ता है तो वो जो ज्ञान बढ़ाने वाला होता है तो वो जो पहलू है उसको यहाँ पे इनके द्वारा दर्शाया जाता है। अब यहाँ पे समस्या क्या होती है कि क्योंकि हमारी जो संस्कृति है उसमें बहुत सारे ग्रंथों को लिखा गया है, हमारी संस्कृति जो है कई चक्रों के द्वारा गई है, तो इस कारण से आपको कई बार इनमें परस्पर विरोध दिखेगा, जिस कारण से इनको ठीक प्रकार से समझ पाना बड़ा ही कठिन हो जाता है कि आप किसी एक ग्रंथ में देखेंगे तो सप्तऋषि कुछ पाँच सात बताए हुए, वहीं यदि किसी अब दूसरे ग्रंथ को देखेंगे तो वहाँ पे कोई और सात सप्तऋषि बताए हुए, और किसी ग्रंथ में सप्तऋषि का भी पहलू या किसी का भी पहलू अपने आप में एक होता है, दूसरे में कुछ और होता है। तो इस प्रकार से कई बार होता ही है कि इनको ठीक प्रकार से समझ पाना हमारे लिए बहुत ही कठिन हो जाता है। और ऐसा मूलतः इस कारण से हुआ है क्योंकि हमारी सभ्यता में खुलापन रहा है। कभी भी ऐसा नहीं है कि केवल एक ही संप्रदाय है, सभी संप्रदाय, बहुत से संप्रदाय रहे हैं और सभी विचारों को सम्मिलित किया गया है। तो इस कारण से जब भी कोई व्यक्ति कुछ भी लिखता था तो वह अपने सहज बोध के अनुसार इनका इनका विवरण करता था और और क्योंकि हर व्यक्ति का अपना एक अलग सहज बोध हुआ करता था, हमारा जो समाज है वह सब्जेक्टिव रहा है, ऑब्जेक्टिव नहीं रहा है, तो हर किसी का अपना एक अलग सहज बोध रहा होगा। इस कारण से हर किसी ने अपने बोध के अनुसार व्याख्या की है और इस कारण से इतना भ्रम जो है वह उत्पन्न हो गया कि ठीक प्रकार से समझ में नहीं आता है कि ये वास्तव में दर्शाते क्या हैं। तो गहराई में ना जाते हुए इसके, क्योंकि इनको यदि और गहरे से समझा समझना हो तो हमें बहुत सारे अन्य ग्रंथों को भी समझना पड़ेगा, तो गहराई में तो हम नहीं जाएंगे। हमको यहाँ पे केवल इतना समझना है कि ये जो समाज हम अपने चारों ओर देखते हैं, ये जो सृष्टि हम चारों ओर देखते हैं, जो विज्ञान में प्रगति है, जो दूसरे जो हमारे विषय हैं उनमें जो प्रगति है, सामाजिक विचारधाराओं में प्रगति, तो ये जो भी प्रगति है, जो भी ये ज्ञान है जो हमने अपने पास संरक्षित किया है, ये सभी हमारे पास में अंततः श्री कृष्ण से ही आया है। माध्यम जो है वह फिर ये महर्षि और सनक आदि और मनु हैं बीच के माध्यम, किंतु जो ये मूल ज्ञान है यह श्री कृष्ण से ही आया है। तो इस संसार में, इस सृष्टि में चल रहे जो भी भौतिक नियम हैं, जो भी सांसारिक नियम हैं, जो भी मनोविज्ञान से संबंधित नियम हैं, या जो भी आप कह सकते हैं कि समय को संचालित करने वाले नियम, स्थान को संचालित करने वाले नियम, इन सबको चलाने वाले जो नियम है, कारण और प्रभाव का जो नियम है, ये सभी नियम वास्तव में श्री कृष्ण से ही उत्पन्न हुए हैं। और यहाँ पर गीता के संदर्भ में हम कहते हैं कि यह श्री कृष्ण से उत्पन्न हुए हैं, किंतु यदि कोई दूसरे संप्रदाय के अनुसार देखा जाए तो ये जो भी आप उनको अपना सर्वोच्च ईश्वर मानते हैं उनसे उत्पन्न हुआ है। तो वो विचार है जो कि यहाँ पर श्री कृष्ण कह रहे हैं कि ये सभी मुझसे उत्पन्न हुए और फिर इनसे जो है मन जन्मा प्रजा का। तो प्रजा को का जो मन है, जो मन है वो मन वास्तव में क्या होता है? मन वो है जो कि जानता है। जानना जो होता है मन के द्वारा संभव हो पाता है। तो वो जो जानना है, जो ज्ञान है, जो कि सबका सब जो हमने संरक्षित किया है हमारी सभ्यता में, वो सभी जो ज्ञान जो संरक्षित है, जिसको कि हम सभी जानते हैं, वह जानना और वह ज्ञान वह सभी श्री कृष्ण से आया है, ऐसा यहाँ पे श्री कृष्ण कह रहे हैं। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। नमस्ते।